सम्मान्य शिक्षक साथियों, सादर नमस्कार। देखिए, गुणवत्ता शिक्षा के दिशा में बच्चों के हिन्दी एवं गणित विषय हेतु चलाया जा रहा दक्षता उन्नयन कार्यक्रम एक मजबूत पहल है और इसी दिशा में 29 जुलाई 2019 को प्रातः 11:30 बजे अर्थात 11:30 से 12 बजे तक एक विशेष रेडियो प्रोग्राम का प्रसारण किया गया था। साथियों, उस रेडियो प्रोग्राम में राज्य शिक्षा केंद्र की संचालिका श्रीमती आयरिन सिंथिया जेपी एवं राज्य शिक्षा केंद्र के उप संचालक श्री अशोक कुमार पारेख जी द्वारा महत्वपूर्ण दिशा निर्देश देते हुए सारगर्भित जानकारी हमें बताई गई थी। साथियों, जिन साथी शिक्षकों ने उस रेडियो प्रोग्राम को नहीं सुना है या जो साथी शिक्षक उस प्रोग्राम को दोबारा सुनना चाहते हैं तो उनके लिए मैं इस वीडियो के माध्यम से उस कार्यक्रम को फिर से प्रसारित कर रहा हूं। साथ ही महत्वपूर्ण जो पहलू है या जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उनसे संबंधित जो जानकारी है या जो सामग्री है उसको इस वीडियो में आपको दिखाने का मैं प्रयास करूंगा। तो चलिए साथियों, हम बिना विलंब किए आगे बढ़ते हैं और सुनते हैं उस रेडियो प्रोग्राम को।
प्रस्तुत है प्रायोजित कार्यक्रम दक्षता उन्नयन।
प्रस्तुत है मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा प्रायोजित एक विशेष बातचीत, गुणवत्ता शिक्षा की दिशा में दक्षता उन्नयन कार्यक्रम। इसमें भाग ले रहे हैं राज्य शिक्षा केंद्र की संचालक श्रीमती आयरिन सिंथिया जेपी और उप संचालक अशोक कुमार पारीख। इनसे बातचीत की है डॉक्टर कृष्णपाल सिंह ने।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस कार्यक्रम में। जैसा कि हम सभी मानते हैं कि जो बच्चे हैं हमारे, वो अच्छे से अच्छा प्रदर्शन करें, ये हम सभी चाहते हैं। यदि हमें ये पता हो कि बच्चे किस तरह से सीखते हैं, तो इस जानकारी की मदद से हम अपने बच्चों को उन गतिविधियों में संलग्न कर सकते हैं या उन गतिविधियों को करने में मदद कर सकते हैं जो उनको सीखने के लिए, समझने के लिए अगले चरण तक उनको ले जा सकती है। एक बात और हम सभी जानते हैं और हमें इस बात को समझना भी चाहिए कि कुछ बच्चे तेजी से सीखते हैं और कुछ बच्चों के सीखने की जो गति है वो थोड़ा सा धीमी होती है, यानी धीरे धीरे सीखते हैं। लेकिन सीखता हर बच्चा है। सीखने के इन्हीं स्तरों के अनुसार शिक्षण प्रदाय करने के लिए मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र ने विगत सत्र में सभी शासकीय विद्यालयों में दक्षता उन्नयन कार्यक्रम का संचालन किया था।
ये दक्षता उन्नयन कार्यक्रम क्या है, कैसे इसे संचालित किया गया, इसके क्या परिणाम रहे हैं और अब इस सत्र में गुणवत्ता शिक्षा के इस कार्यक्रम में आगे क्या किया जाएगा, ये बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और इन्हीं सारे प्रश्नों का उत्तर ढूंढने के लिए, इन्हीं बिंदुओं पर जानकारी के लिए आज इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है और हम इस पर आज विस्तार से चर्चा करेंगे। हमें खुशी है कि हमारे आज के इस कार्यक्रम में मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र की संचालक श्रीमती आइरिन सिंथिया जेपी मौजूद हैं। मैडम सिंथिया, आपका स्वागत है हमारे आज के कार्यक्रम में। साथ ही उप संचालक राज्य शिक्षा केंद्र अशोक कुमार पारिक भी हमारे कार्यक्रम में है। पारिक जी, आपका भी स्वागत है हमारे आज के कार्यक्रम में। मैडम, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि दक्षता उन्नयन कार्यक्रम का जो उद्देश्य था वो क्या था और जो पिछले वर्ष से, पिछले सत्र से ये कार्यक्रम चलाया गया दक्षता उन्नयन क्या, इसके क्या परिणाम रहे हैं?
2018-19 से दक्षता उन्नयन कार्यक्रम चालू किया गया है, जिसके द्वारा बच्चों का जो क्लास लेवल मूलभूत दक्षताएं बच्चों में विकसित करने के लिए चालू किया गया है। दक्षता उन्नयन कार्यक्रम तीसरी कक्षा से 8वीं कक्षा तक चालू किया गया है। इसमें बेसलाइन टेस्ट के आधार पर बच्चों को समूह में बांटा गया है। कक्षा 3 से 5 में 2 समूह है, अंकुर और तरुण। कक्षा 6 से 8 में 3 समूह है, अंकुर, तरुण एवं उमंग। बेसलाइन के आधार पर समूह बनाकर कक्षा शिक्षण कराया जा रहा है। दक्षता उन्नयन के एंडलाइन टेस्ट दिसंबर 2018 में किया गया था, जिसमें ये रिजल्ट निकल के आया है कि कक्षा 3 से 8 के हिन्दी सब्जेक्ट में 22% बच्चों का सुधार हुआ था और गणित में 28% बच्चों का दक्षता स्तर में सुधार हुआ है।
तो हम ये कह सकते हैं कि जिस उद्देश्य से ये दक्षता उन्नयन कार्यक्रम संचालित किया गया उसके अच्छे परिणाम, अच्छे संकेत मिले हैं। तो क्या इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि दक्षता उन्नयन कार्यक्रम आगे भी चलाया जाएगा?
2019-20 में भी दक्षता उन्नयन कार्यक्रम को चलाने के लिए निर्णय लिया गया है और उसका प्लानिंग भी जिलों के साथ शेयर हो गई है और उसका क्रियान्वयन भी चालू हो गया है। हमारा लक्ष्य यही है कि मार्च 2020 तक कम से कम 75% हमारे विद्यार्थी हिन्दी भाषा को फ्लुएंटली पढ़ सके, पढ़कर समझ सके, शुद्ध लेखन कर पाए और ऐसे ही गणित में संख्याओं की समझ, गणित के जो बेसिक कॉम्पिटेंसीज है जैसे जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग करना, ये सब मूलभूत दक्षताएं प्राप्त करें।
यानी आगे भी इस कार्यक्रम को चला करके बच्चों के शैक्षिक स्तर है उसके उन्नयन का प्रयास ये जारी रखा जाएगा। इस सत्र में दक्षता उन्नयन में बच्चों के जो समूह निर्माण, जैसा कि आपने शुरू में बताया कि बच्चों के समूह का निर्माण किया गया, हम ये जानना चाहेंगे कि इस सत्र में दक्षता उन्नयन में बच्चों के समूह निर्माण का क्राइटेरिया क्या हुआ, किस आधार पर आप समूह का निर्माण करेंगे?
इस साल जो हमारा बेसलाइन रहेगा वो पिछले साल का जो दिसंबर माह में जो एंडलाइन हुआ है उसका रिजल्ट के आधार पर इस साल की बेसलाइन माना जाएगा। जो नवीन प्रवेश बच्चे हैं जो हमारे कॉमन स्कूल सिस्टम में पहले बार एडमिशन ले रहे, उन बच्चों के लिए अलग से हमको बेसलाइन करना रहेगा। कक्षा 3 में जो बच्चा एडमिशन ले रहा है या जो दूसरे का बच्चा कक्षा 3 में प्रवेश लेता है उस बच्चे का भी बेसलाइन करना अनिवार्य रहेगा। जो छात्राएं छठवीं में प्रवेश लेंगे उनका पिछले साल का जो एंडलाइन है वो बेसलाइन माना जाएगा। उसके साथ साथ छठवीं से आठवीं के बीच का जो उच्च दक्षताएं हैं उसके ऊपर उनका एक टेस्ट लिया जाएगा और उसके आधार पर भी उनका 3 ग्रुप में डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा।
एक बात और हम आपसे जानना चाहेंगे कि जैसे गर्मी की छुट्टियों के बाद जो छात्रों की अवधारणाएं हैं उनकी पकड़ थोड़ी छूट जाती है, हम ये कह सकते हैं कि बच्चे थोड़ा सा भूल जाते हैं, ऐसी स्थिति में क्या कार्यक्रम है, क्या योजना होती है दक्षता उन्नयन के अंतर्गत?
गर्मियों की छुट्टियों के बाद जरूर थोड़ा लर्निंग लॉस होने की संभावना होता है। अगर छात्रा ने वास्तव में उस कॉम्पिटेंसी को सीखा है, फिर एक जनरल रिवीजन करने के बाद वो लर्निंग लॉस को हम कवर कर सकते हैं।
यानी यदि कुछ भूल गया है, लर्निंग लॉस जिसको आप बोल रहे हैं, यानी वो स्थितियां हैं तो उसको कवर करने का भी प्रयास किया जाता है। तो दक्षता उन्नयन कार्यक्रम में इस बात का भी ध्यान रखा गया है। ये मिड लाइन व जो एंड लाइन है, इसके परीक्षण का क्या प्लान है, कैसे किया जाता है?
2019-20 में हमारा प्लानिंग ये है कि मिड लाइन हम सितंबर में करेंगे और एंड लाइन दिसंबर 2019 में करेंगे।
अच्छा मैम, एक चीज और हमें बताइए कि दक्षता उन्नयन कार्यक्रम का जो टारगेट है, जो लक्ष्य है, जो उद्देश्य है, उसको पाने के लिए कोई और प्रयास किए जा रहे हैं?
हाँ, दक्षता उन्नयन में बेसिक कॉम्पिटेंसी को जो अचीव कर रहे बच्चे उसको थोड़ा और इम्प्रूव करने के लिए बूस्टर प्रोग्राम के लिए प्लान हुआ है। 1 अगस्त से स्टार्ट करके 15 सितंबर के बीच में बूस्टर प्रोग्राम चलाया जाएगा और इस बूस्टर प्रोग्राम के दौरान गणित का 2 कालखंड लगेगी और हिन्दी का 2 कालखंड लगेगी। ऐसे 4 पीरियड हम रोज दक्षता उन्नयन के लिए बूस्टर प्रोग्राम चलाएंगे।
ये बूस्टर कार्यक्रम कार्यक्रम क्या है, क्या इसके अंतर्गत वास्तव में क्या किया जाएगा, थोड़ा सा हम विस्तार से जानना चाहेंगे अपने श्रोताओं के लिए।
बूस्टर प्रोग्राम में 45 डेज का दक्षता उन्नयन विशेष कक्षाएं लगाएंगे। उसमें 4 कालखंड रहेगा, 2 हिन्दी भाषा का और 2 कालखंड गणित का रहेगा, जिसमें बेसिक कॉम्पिटेंसीज के ऊपर जो हमने बच्चों को वर्कबुक दिया है और टीचर हैंडबुक दिया है उसके ऊपर काम किया जाएगा। 16 सितंबर से 31 दिसंबर तक जो पिछले साल जैसे हमारा 2 कालखंड रहेगी, एक हिन्दी और एक गणित भाषा का।
तो आपने बताया कि दक्षता उन्नयन कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था, क्या है ये और क्या प्लानिंग है, कैसे बच्चों में दक्षता उन्नयन के प्रयास किए जाएंगे और क्या प्लानिंग है, कैसे इसको अमली रूप दिया जाएगा। अशोक कुमार पारीख जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो दक्षता उन्नयन कार्यक्रम आप संचालित कर रहे हैं तो इसके संचालन के साथ साथ जो कक्षा का पाठ्यक्रम है वो कैसे पूर्ण होगा, कैसे सामंजस्य स्थापित किया जाएगा?
आपने बड़ा अच्छा ही प्रश्न किया है, क्योंकि दक्षता उन्नयन कार्यक्रम में पहले से ही हमने इसको प्लान करके चले हैं कि मात्र 2 कालखंड हम दक्षता उन्नयन के लिए रखते हैं और शेष कालखंड हमारे टेक्स्ट बुक आधारित जो पाठ्यक्रम है उसको पढ़ाने के लिए रखा जाए। विगत सत्र में भी ये था और इस सत्र में भी ये है। क्योंकि एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जब तक बच्चा भाषा में पढ़ना नहीं सीखेगा, समझना नहीं सीखेगा या अंक पहचान नहीं जानता है, गणित की संक्रिया नहीं जानता है, तो मूलभूत दक्षताएं नहीं जानता है, तो उसका जो वर्तमान पाठ्यक्रम है उसको कैसे समझेगा। इसके लिए सबसे ज्यादा प्रायोरिटी हमने इसलिए दी है कि बच्चा पहले पढ़ना सीख जाए, समझना सीख जाए, गणित की संक्रियाओं को कर ले, तो वो पाठ्य पुस्तक को पढ़ पाएगा, समझ पाएगा और उसकी जो आयु अनुरूप दक्षता है, हमने पूरा प्लान किया है कि वो पहले बेसिक दक्षताओं को सीखे, फिर उसके बाद आयु अनुरूप जो कक्षागत दक्षता है उसको सीखे। और इसलिए इसमें कहीं भी ऐसा नहीं है कि जहां उसकी पाठ्यक्रम आधारित गतिविधियों को हमने रोका, पूरे अवसर उपलब्ध कराए हैं और जब बच्चा एक बार सीख जाएगा तो तेजी के साथ वो अपने पाठ्यक्रम को पूर्ण कर पाएगा।
तो इस दक्षता उन्नयन कार्यक्रम में इस बात का पूरा ध्यान रखा गया है कि जो बच्चे की कक्षाएं हैं, जो रूटीन की कक्षाएं हैं, उनमें और दक्षता उन्नयन कार्यक्रम के बीच एक सामंजस्य, एक संतुलन बना रहे और दोनों एक दूसरे को सकारात्मक सपोर्ट ही करे। एक बात हम और आपसे जानना चाहेंगे कि बच्चों ने शिक्षण के दौरान क्या सीखा है, क्या उन्होंने अर्जित किया है, इसका परीक्षण कैसे करते हैं आप?
बच्चों के द्वारा जो कक्षा में शिक्षक गतिविधियां कराते हैं उसके साथ ही शिक्षक उसका आकलन भी करता है। आकलन का सबसे सरल तरीका है कि वो बच्चों को गतिविधि के दौरान उनको कार्य करते हुए देखे, कौन बच्चा कितनी सहभागिता से काम कर रहा है, कौन बच्चा आगे बढ़ के काम कर रहा है, कौन बच्चा दूसरों को सहयोग लेके काम करा रहा है। दूसरा ये है कि बच्चे की प्रगति को नियमित रूप से शिक्षक देखता है, उसके पोर्टफोलियो में अंकित भी करता है बच्चे की प्रोग्रेस। इसी में चूंकि दक्षता उन्नयन कार्यक्रम हमने जब बनाया तो इस अवधारणा पे भी हमने काम किया और उसके लिए ट्रैकर बनाया। ट्रैकर बनाने के लिए बच्चों की जो दक्षता स्तर है उनको हमने चार्ट के रूप में रखा है। शिक्षक अपने विद्यालय में 2 ड्राइंग शीट पर इन जो दक्षता स्तर है इनको ट्रैक करके, मतलब इनको ड्रॉ करके रख ले और नीचे बच्चों के नाम लिख ले।
और उसी में उन लाइन्स में जैसे ही बच्चा जिस दक्षता स्तर पर वर्तमान में उसको अंकित करे और उसके बाद जब उसकी कक्षाएं संचालित हों और वो जैसे जैसे आगे प्रगति करे, उसको जैसे ही वो अगले स्तर पर पहुंचता है उस स्तर पर टिक करे और टिक करके नीचे उस दिनांक को डाल दे। एक सिंपल सी प्रक्रिया जिसमें उसको ज्यादा लिखा पढ़ी करने की आवश्यकता नहीं है। और साथ ही साथ उसको ये भी देखने की जरूरत है, क्योंकि ट्रैकर पे यदि काम करना है तो कभी कभी शिक्षक ये भी सोचते हैं कि हम कब काम करें, जबकि शिक्षक को सतत रूप से तो देख ही रहा है, फिर भी 15 से 20 दिन में उसको देख लेना चाहिए यदि बच्चे ने 15 क्लासेस अटेंड कर ली हैं या 20 क्लासेस अटेंड कर ली हैं तो एक बार वो उसका परीक्षण करके देख ले। मान लो यदि कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, कहीं ऑब्जर्वेशन में चूक हो गई है, तो परीक्षण करके भी देख सकता है, कोई पाबंदी नहीं है। और बच्चे ने जैसे ही जो स्तर प्राप्त किया है उसमें कॉलम में टिक करे और नीचे उस दिनांक जो जिस दिनांक को परीक्षण किया उस दिनांक को रखे, फिर उसको अगले स्तर की जो दक्षता है वो सिखाने का काम करे। और इस तरीके से शिक्षक अलग अलग तारीखों में बच्चों का निरीक्षण करे और उनकी प्रोग्रेस को ट्रैक करे। इसीलिए इस ट्रैकर को बनाया गया। ट्रैकर में मूलभूत दक्षताएं भी हैं और उन्नत दक्षताएं भी हैं। तो कहीं भी बच्चे को जो उसकी प्रगति है उसको पूरी तरीके से वो अंकित कर सकता है, माप सकता है, गार्जियंस को बता सकता है और वो उनको शेयर कर सकता है।
यानी बच्चों की जो प्रगति है, जो शैक्षिक उन्नयन हुआ है, जो दक्षता उन्नयन हुआ है, उसको हम मॉनिटर कर सकते हैं, उसको नजर रख सकते हैं और उसको शेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं।
जी हाँ, जी हाँ।
तो ये ट्रैकिंग की जो व्यवस्था है ये सचमुच ये बड़ी खास है। एक बात और हम जानना चाहेंगे कि जैसे जो अभ्यास पुस्तिकाएं हैं, कॉपीज हैं बच्चों की, जो वो होमवर्क करते हैं या कि जो क्लास की कक्षा में अपना काम करते हैं, तो उनको जांचने की, उनको चेक करने की किस तरह से व्यवस्था की गई है ताकि उसका मूल्यांकन होता रहे, बच्चे क्या कर रहे हैं ये पता चलता रहे, कैसे करते हैं?
देखिए, शिक्षक का मूल दायित्व है कि बच्चे को जो भी उसने कक्षा में सिखाया है, जो भी कार्य कराया है, उसका परीक्षण करे। क्योंकि बच्चा जब सीखने आता है और जब भी कोई भी व्यक्ति सीखता है उससे गलतियां होती हैं, और जब वो यदि गलतियां करता है तो शिक्षक या सिखाने वाला उसी समय उन गलतियों को पकड़ करके और उनको सुधार करवा दे, अभ्यास करा दे, तो गलतियां दूर हो जाती है। और इसी मेथड से हर बच्चा सीखता है, आप और हम भी सीखें। तो इसलिए पहले ये था कि हमने ये स्पष्ट निर्देश थे कि बच्चे की कॉपियां चेक की जाए, परंतु देखने में आया कि कुछ शिक्षक इसमें लापरवाही बरत रहे हैं और बच्चों की कॉपियों को समय पे चेक नहीं करते, पुस्तक में जो कक्षा कार्य कराया जाता है उसको चेक नहीं करते। दक्षता उन्नयन में तो हमने प्रोविजन ही किया है कि शिक्षक जिस दिन गतिविधि कराएगा उसी दिन उसकी वर्कशीट में यदि बच्चे ने काम कर लिया है तो उसको चेक करे और बच्चे ने क्या अच्छा किया है, क्या कमजोर किया, उसका कमेंट लिख करके उसके गार्जियंस को अवगत कराए। पिछले सत्र में हमने इसकी एक स्पेशल ड्राइव सभी जिलों में चलाई थी और उसके सकारात्मक परिणाम भी आए हैं और समस्त जिलों को इस साल भी निर्देशित किया गया है कि वो सतत रूप से बच्चों की, जब भी कोई व्यक्ति भ्रमण में जाए, अनिवार्यतः बच्चों के गृह कार्य या कक्षा कार्य को देखे कि शिक्षक उनको सतत रूप से चेक कर रहा है या नहीं। बच्चे ने यदि कहीं कोई गलती की है तो उस पर वो अपना लाल पेन से गोल घेरा लगाए, यदि कोई शब्द गलत लिखा है तो उसकी जगह शुद्ध या सही शब्द लिखें और बच्चे को 10 बार या 20 बार उसका अभ्यास करें, क्योंकि बच्चे के अंदर जो संयुक्त वर्ण होते हैं उसमें गलती कर सकते हैं, कोई क्लिष्ट वर्ण है उसमें गलती कर सकते हैं, तो उसको ठीक करा सकते हैं।
मैडम, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जैसे दक्षता उन्नयन कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चों की जो प्रगति होती है, जो वो कुछ सीखते हैं, जो जानते हैं, तो क्या जो उनके अभिभावक हैं, जो उनके पालक हैं, क्या उनको भी जानकारी दी जाती है? यदि हाँ, तो उसकी क्या प्रक्रिया है, कैसे आप उनसे शेयर करते हैं जानकारी?
बच्चों जो दक्षताएं प्राप्त करते हैं उसका रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है और पालकों के साथ जब पालक शिक्षक बैठक होता है उस दौरान पालकों को हम ये सब जानकारियां उपलब्ध कराते हैं। इसके साथ ही बच्चा जब अपना वर्कबुक में लिखता है उसमें टीचर करेक्शन करते हैं। करेक्शन करने के बाद प्रतिदिन उस वर्कबुक को हम घर पहुंचाते हैं पालक के पास कि वो अपने बच्चे की प्रगति को उसमें देख सकते हैं और उनसे हम हस्ताक्षर भी लेते हैं, ये सुनिश्चित करने के लिए कि हाँ, पालक ने अपने बच्चे का कॉपी को देखा है और बच्चे की प्रगति से वो अवगत है।
एक प्रश्न और हमारे मन में है, जानना चाहेंगे आपसे कि क्या जो बच्चों का दक्षता उन्नयन किया जाता है, क्या वो केवल मूलभूत दक्षताओं के लिए किया जाता है कि जनरल सामान्य?
अभी जो हम लोग दक्षता उन्नयन प्रोग्राम कर रहे हैं उसमें 2018-19 और 19-20 में बच्चों की मूलभूत दक्षताओं के ऊपर ही हम कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं। जैसे ही बच्चों की मूलभूत दक्षताएं अचीव हो जाएंगे उसके बाद हमारे प्लानिंग में है कि जो बच्चों की उच्च लेवल के दक्षताएं हैं उसके ऊपर काम करना हम चालू करेंगे।
अच्छा, जो कक्षा 1 और 2 के छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, बच्चे हैं, क्या दक्षता उन्नयन कार्यक्रम में उनको शामिल नहीं किया गया है?
कक्षा 1 के छात्राएं हैं और कक्षा 2 के जो छात्राएं हैं, क्योंकि उनका जो टेक्स्ट बुक ही है या वर्कबुक आधार पर ही हमने बनाया है, तो उनका जो टेक्स्ट बुक है वही बेसिक कॉम्पिटेंसी के ऊपर ही है, उसमें अक्षर है, अंक है, ऐसे चीजें हैं। तो उनको हम अलग से दक्षता उन्नयन के प्रोग्राम नहीं चलाते हैं, वो अपने टेक्स्ट बुक का ही शिक्षण प्राप्त करते हैं।
तो दक्षता उन्नयन कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य यही है कि बच्चों में जितना विकास होना चाहिए, शैक्षिक विकास होना चाहिए, उस टारगेट को, उस लक्ष्य को पाने के लिए प्रयास किया जाए ताकि बच्चा पीछे ना रह जाए, पीछे ना छूट जाए। उसमें ऐसी दक्षताएं जरूर विकसित हों जो उसको समय के साथ तारतम्य स्थापित कर सके। और कोई महत्वपूर्ण बात इस कार्यक्रम के संदर्भ में जो आप कहना चाहें हमारे श्रोताओं से?
हमारा टारगेट यही है कि हमारे स्कूल के हर बच्चा बेसिक कॉम्पिटेंसीज अचीव कर ले। इसमें एक इम्पोर्टेंट रोल हमारे SRG DRG का है। मेरा अपेक्षा है कि हमारे SRG DRG अपने स्कूल में अच्छा काम करेंगे, उसके साथ साथ जिलों में जो अन्य स्कूलें हैं जहां पे वो एक फैसिलिटेटर के रूप में काम कर सकते हैं, उन स्कूलों में वो अपना सहयोग दे, वहाँ के टीचर्स को वो हैंड होल्डिंग और सपोर्ट करें और जिले में जो मॉनिटरिंग सिस्टम है वहाँ पे भी वो सहयोग करें, जिसका अल्टीमेट टारगेट ये रहेगा कि हमारा दक्षता उन्नयन प्रोग्राम के द्वारा हमारे सभी बच्चे मूलभूत दक्षताओं को प्राप्त कर सकें।
सिंथिया मैम, एक चीज और हम जानना चाहेंगे, जो विद्यालय के शिक्षक हैं, जो विद्यालय इस काम को अंजाम दे रहे हैं, इस काम को संचालित कर रहे हैं, उनसे क्या उम्मीद करते हैं आप, क्या अपेक्षाएं आप करते हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपकी उनसे?
स्टेट लेवल से जो हम लोग अपेक्षा कर रहे हैं वो यही है कि टीचर्स हमारे जो टीचर हैंडबुक है उसका उपयोग करें, उसमें जो गतिविधियां दिए गए हैं उन गतिविधियों को क्लास में बच्चों के बीच में करें। गतिविधि करने से बच्चे का जो इंटरेस्ट है शिक्षा के ऊपर वो इंटरेस्ट बढ़ता है, स्कूल के ऊपर जो उसका अट्रैक्शन है वो भी बढ़ता है। एंड गतिविधि करने से बच्चे को वो जो कॉन्सेप्ट के ऊपर जो क्लैरिटी आना चाहिए वो क्लैरिटी प्राप्त होता है। गतिविधि करने के बाद ही जब बच्चे को कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हो जाता है उसके बाद बच्चों से वर्कबुक में एक्सरसाइज करवाना चाहिए। ऐसे अभ्यास हम कराने से बच्चा एक बार जो कॉम्पिटेंसी सीखेगा वो कभी भी नहीं भूलेगा। वो कॉम्पिटेंसी को बच्चा अपने स्कूल के बाहर भी अपने नॉर्मल जीवन में भी उसको प्रयोग कर सकता है।
तो ये जो आपने शिक्षकों से जो आपके एक्सपेक्टेशंस हैं, जो अपेक्षाएं हैं, जो हमारे अभिभावक हैं, बच्चों के जो माता पिता हैं, जो पालक हैं, उनसे आप किस तरह के सहयोग चाहते हैं?
पालकों से हमारा आग्रह यही है कि पालक शाम को बच्चों से ये पूछें कि स्कूल में क्या आज पढ़ाया गया है और बच्चे ने स्कूल में पार्टिसिपेशन कैसे किया, क्या उसने क्वेश्चन पूछा या उसने उत्तर दिया। ये सब चीजें पालकों को भी अपने बच्चों से बात करना चाहिए। बच्चे का जो वर्कबुक है उसको रोज वो खुद चेक करे, जिससे ये मालूम हो जाएगा कि बच्चे ने उस दिन क्या कक्षा के अंदर एक्टिविटी किया है और उसने क्या नया कॉम्पिटेंसी सीखा है। पालकों से ये भी आग्रह है कि वो हमारे जो पालक शिक्षक बैठक होता है उस बैठक में वो नियमित उपस्थित रहे और अपने बच्चों के जो प्रोग्रेस है शिक्षा में उस प्रोग्रेस से उनको भी पूरा जानकारी होना चाहिए, जिसके द्वारा वो बच्चे को एक अच्छे तरीके से मोटिवेट भी कर सकते हैं आगे शिक्षा में इम्प्रूवमेंट करने के लिए।
तो दक्षता उन्नयन कार्यक्रम एक बड़े उद्देश्य के साथ संचालित किया जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि जो भी हमारे शिक्षक हैं, जो भी हमारे छात्र हैं, जो भी अभिभावक हैं, सभी सम्मिलित रूप से एक सामूहिक उत्तरदायित्व के साथ शासन के इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम को जिस उद्देश्य से संचालित किया जा रहा है उस उद्देश्य को पूरा करने की दिशा में प्रयास करेंगे और लक्ष्य तक जरूर पहुंचेंगे। आखिर में सिंथिया मैडम, हम आपसे कहेंगे कि जो हमारे अभिभावक हैं, जो हमारे शिक्षक हैं, जो हमारे श्रोता हैं, जो बच्चे हैं, कोई संदेश आपका इस कार्यक्रम के माध्यम से?
हमारे सभी टीचर्स से रिक्वेस्ट है कि इस कार्यक्रम को बहुत सिंसियरली संचालन करिए, जिससे हमारे बच्चों को जो मूलभूत दक्षताएं में जो कमियां आ रही है वो पूर्ति हो सके। और ये भी बताना चाहूंगी कि जो भी स्कूल 90% कॉम्पिटेंसी प्राप्त करता है वो हमारे वॉल ऑफ फेम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसमें हमने स्कूल्स को गोल्ड सर्टिफिकेट, सिल्वर सर्टिफिकेट और ब्रॉन्ज सर्टिफिकेट देते हैं। 2018-19 में भी 500 के ऊपर स्कूलों को हमने ये तीनों सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन किए हैं। उम्मीद है कि 2019-20 में हमारे लगभग सभी स्कूल ये तीन कैटेगरीज में कम से कम एक कैटेगरी में वो प्राप्त अपना सर्टिफिकेट प्राप्त कर सके, जिसके द्वारा हम अपने स्कूल के सभी छात्रों को एक अच्छे लेवल की शिक्षा दे सकें।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है कि जो आपका ये संदेश है वो तमाम शिक्षकों तक, विद्यार्थियों तक, छात्रों तक और उनके अभिभावकों तक जरूर पहुंचेगा। और शासन का जो उद्देश्य है एक अच्छी शिक्षा, जैसा कि आपने कहा, इस लक्ष्य को सब लोग सम्मिलित रूप से प्रयास करके जरूर पाएंगे। हमारी शुभकामनाएं हैं कि सत्र 2019-20 के लिए जो आपका प्रयास है वो सार्थक हो और हमारे प्रदेश की जो शैक्षणिक स्तर है, जो प्रदेश का शिक्षा का स्तर है, वो अपने आप में समूचे देश में एक मिसाल बनकर उभरे, ये हमारी कामना है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आइरिन सिंथिया जेपी, संचालक राज्य शिक्षा केंद्र, और अशोक कुमार पारीक जी, उप संचालक राज्य शिक्षा केंद्र, आप दोनों का हमारे कार्यक्रम में उपस्थित होने के लिए, कार्यक्रम में आने के लिए, इस महत्वपूर्ण विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।